नमस्का दोस्तो आप सभी का एक बार फिर स्वागत है मारी चैनल डेमोक्रिटिक वायर में और आपके साथ मैं हूँ महक दोस्तो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे अपील है कि वीडियो को जादा से जादा शेयर कर ले और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर ले दोस्तो कलमने आपको ख़बर दिखाई थी कि कैसे भारतिय जन्ता पाटी के सथानैने नेता और केंद्रे मंत्री आपस में ही भिढ गए थे असरब भारतिय जन्ता पाटी के नेता वो अपनी ही पाटी की पोल खोलने में लगे हुए हैं दोस्तों खबर जो है वो करनाटक से हैं यहां विजयपूर से बीजेपी के वधायक बसंगोडा पार्टिल यतनाल ने चेतावनी दी है चेतावनी कहिए या फिर धंकी भाजुपा वधायक बसंगोडा पार्टिल यतनाल ने कहा कि मैं उन लोगों के नाम बताऊंगा जिन्हों ने कोरोना महामारी के दौरान लूट पार्ट की है और अकूट संपत्ती बनाई है कोरोना की पहली रहर में B.A.C. यदी उरप पार मुख्यमंत्री थे उस समय 40,000 करोर रुपे का गबल हुआ है उस समय प्रते कोरोना मरीज के नाम पर आर्ट से 10 लाख रुपे का बिल बनाया गया था यतना ने च्विताव नी दी कि अगर उन्हें भाजपा से निकाला गया उस समय हमारी सरकार थी लेकिन इस से कोई फरक नहीं परता कि सत्ता में किसकी सरकार थी चोर तो चोर है BJP विदायक यहीं नहीं रुके उन्होंने आगे कहा कि यदी उरप सरकार ने कोविड के समय 45 रुपे के मास के लिए 480 रुपे तै अदा किये थे साथ ही उन्होंने कहा कि अगर वो मुझे नोटिस देंगे और मुझे पार्टी से निकालने की कोशिश करेंगे तो मैं उन सभी को बेनकाब कर दूँगा सच कहा जाए तो सभी को डर में रखा जाना चाहिए अगर हर कोई चोर बन जाएगा तो राज्य और देश को कौन बन जाएगा अब बीजेबि विदायक बसंगोडा पार्टिल यतनाल के इन आरोपों का मौजुदा मुख्य मंत्री सिदार मया ने जवाब दिया और कहा कि बीजेबि विदायक बसंगोडा का ये सहसिक आरोप की येदि एरोपा के नेत्वत्ववाली बिछली भाजबा की सरकार में कोविर के दौरान 40,000 करोड रुपे के ब्रस्टा चार हुए है उनके आरोपों ने हमारे पहले के सबूतों को और भी बुक्ता कर दिया है जिसमें हमने आरोप लगाया था कि बहाजबा सरकार 40% कमीशन की सरकार थी अगर अब भाजबा विधायक बसंगोडा के आरोप पर विचार करे तो ऐसा लगता है कि भष्टा चार हमारे अनुमान से 10 गुना अधिक है भाजबा के मंत्रियों का समूँ जो हमारे आरोप पर चिलाते हुए बहार आये थे और विधान सबा में प्रेस कॉन्फरेंस की थी वो अब कहां छेपे हुए है दोस्तों तो देखा आपने कि ये बीजेपी वाले कैसा काम करते हैं अब तो इनकी सचाए इनके खुद के ही विधायक ने सामने लाई है इनके खुद के ही विधायक इनके उपर इतना बड़ा आरोप लगा रहे है क्या इस मामले में दोस्तों जाच नहीं होनी चाहिए आपको क्या लगता है हमें कमेंट कर जरूर बताएगा और साथ ही हमें भी देतीजी जाज़त अगली बार फिर करेंगे आपसे मुलाकात किसी दूसरी खबर के साथ और साथ ही दोस्तों अब जाते जाते वीडियो को लाइक भी जरूर करके जाहिएगा